राधे राधे जी वेलकम बैक. तो कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो ये नवरात्रि से दो दिन पहले का वीडियो है। तो यहाँ पर है ना मैं सब्ज़ी बना रही थी, बीच में नवरात्रि लग गए तो मैं बीच में ये शूट नहीं कर पाई क्योंकि नवरात्रि की जो मतलब हमारी फलाहारी जो रेसिपी है मैं वही शेयर करने में लगी रही। तो यहाँ पर ये वाली जो रेसिपी है वो मेरी जो मतलब सब्ज़ी की रेसिपी है वो मिस हो गई थी, तो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही। बहुत ही शानदार, बहुत ही ज़बरदस्त, मतलब बच्चे भी चाट चाट के उंगलियाँ जो है ना खा लेंगे, ऐसी सब्ज़ी आपकी बनेगी। तो करना क्या है, कुकर चढ़ा लिया, उसमें मैंने हींग जीरा डाल दिया है और मतलब तेल डाल के <laughs> कभी ये सोचेंगे भैया कुकर चढ़ा लिया और हींग जीरा डाल दिया, नहीं जी तेल भी डाल के। तो यहाँ पर है ना जो टमाटर और हरी मिर्च थी वो डाल दी, थोड़ा मोटे मोटे चॉप कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। जो अपने मसाले हैं वही घर के मसाले जो होते हैं, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, नमक। नमक कभी नहीं डाला, खैर मैं असल में ना आठ दस दिन हो गए ना तो मैं भूल भी गई, बीच में नवरात्रे आ गए तो फलारी बनने <laughs> शुरू हो गए थे, तो उसी का चक्कर है ना वही चीज़ याद है मेरे, काली मिर्च और सेंधा नमक और धनिया पाउडर, तो वही चीज़ रहती है, किस किस के माइंड में रहती है भैया, मेरे तो हो जाती है। आठ दस दिन वही अपना वही रूटीन रहा ना, तो अब बोलने में मुझे वही लग रहा है सेंधा नमक, काली मिर्च, धनिया पाउडर। तो ऐसा नहीं है, सब कुछ डालें यहाँ पे। थोड़ा सा आप यहाँ पे, जैसा कि मैं पहले कई बार भी बचा बता चुकी हूँ कि मेथी दाने का प्रयोग है ना अपने हर खाने में इस्तेमाल करें, बहुत ज़्यादा अच्छा है स्वास्थ्य के लिए, शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और मेथी दाने का तो हर सब्ज़ी हर दाल में अगर एक चम्मच उसका पाउडर डाल लेना, पता भी नहीं चलेगा और कहाँ हमारे शरीर को उस चीज़ का फ़ायदा हो रहा है ये हमें भी नहीं पता चलेगा, पर होगा ज़रूर। तो चलिए, जो टमाटर थे ना वो एक सीटी में मसाले जो डाले थे मैंने, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, वो उनके साथ है ना मैंने एक सीटी लगा ली थी। बहुत आराम से आपके जो टमाटर है ना, और जल्दी जिस दिन हो ना तो उस दिन आप इस तरीके से सब्ज़ी बनाएंगे ना, इतने तो मैं मतलब नॉर्मली इतने तो सब्ज़ी कटती है, इतने मेरी है ना सब्ज़ी छुक के एक तरफ हो जाती है। तो वो ये अगर जल्दी बनाना हो तो बहुत आराम से बन जाता है। मुझे कुछ थी भी जल्दी और मेरे याद नहीं आ रहा मुझे क्या जल्दी थी, मुझे कहीं जाना था, कुछ लाना था, मुझे कुछ नहीं पता, या फिर नवरात्रों की ही तैयारी करनी थी शायद। ये मुझे लग रहा है एक दिन पहले का ही है, क्योंकि प्याज वगैरह इसमें कुछ नहीं डली, तो प्याज वैसे भी मैं बहुत ही कम इस्तेमाल करती हूँ। तो वो है जो टमाटर हमारे जो हो गए थे, तो ये मैंने ना मोटा मोटा आलू और बैंगन इस तरीके से आप काट के इसमें डाल दें और अच्छे से ना इनकी जो मसाला है ना वो अच्छे तरीके से इन पे इस तरीके से चलाएं कि ना इस पर जो जितना भी मसाला है वो सारा इनके ऊपर आ जाए। नमक डाल दिया है और यहाँ पर है ना मैं पानी डालूँगी। हाँ जी बिल्कुल, इसको है ना मैं लटपटी सी बनाऊँगी, लटपटी। हाँ तो एक गाना भी है ना, लटपट लटपट कमर दामिनी, तो हाँ जी मैं लटपटी ही इसको सब्ज़ी को बनाऊंगी। तो ये हमारी लटपटी सब्ज़ी बन गई है। और है ना यहाँ पे काला नमक डालना बिल्कुल भी ना भूलें, वो बीच में ही मैंने इस नमक के साथ काला नमक ऐड कर दिया था। और आप इसकी शक्ल देखें, आ हा हा हा, मतलब उस दिन बनाई थी, इस सब्ज़ी को बने हुए दस दिन हो गए, मेरे मुँह में पानी आ रहा आज। तो यहाँ पर मेरे पास थोड़ा सा पनीर निकला हुआ था और ये पनीर मैंने इसके ऊपर डाल दिया था। पनीर जो है मैं मोस्टली घर का ही निकाल के इस्तेमाल करती हूँ, बहुत कम होता है जो बाज़ार का आता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा पनीर डालें, ये मेरे पास दोपहर के चावल थे वो मैंने फ्राई कर लिए, दो रोटी रख ली है। और अगर यहाँ पर थोड़ा सा घी डाल लिया, अगर आपके पास प्याज हो तो कच्ची प्याज डाल के अगर ये सब्ज़ी खाएँगे ना, बच्चे हैं ना, पाव भाजी की भाजी भूल जाएँगे और बोलेंगे कि इसी से ही खानी है। और मेरे पास ब्रेड थी तो मेरे बेटे ने ब्रेड इसी से खाई, बोला तो बोला मम्मी आज तो इसमें बिल्कुल पाव भाजी वाला टेस्ट आ रहा है। तो आप भी ऐसे।